तो कोरोना वायरस से बचाव के लिए कई कंपनियों ने अपने कर्मचारियों को मुफ्त में वैक्सीन लगवाई, लेकिन इस बीच बिना परमिशन के वैक्सीन कैंप लगाकर वैक्सीन लगवाने का मामला भी लगातार सामने आ रहा है। जहाँ यूपी के गौतम बुद्ध नगर में एक अपकमिंग हाउसिंग सोसाइटी ने अपने परिसर में आयोजित शिविरों में मुफ्त कोविड वैक्सीन लगवाई। वहीं माना जा रहा है कि ये वैक्सीन अलीगढ़ के नौरंगाबाद में एक शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से मंगाई गई थी। बता दें कि ग्रेटर नोएडा में जेपी ग्रीन्स के लगभग 200 सदस्यों को पिछले महीने में अंत में सोसाइटी में आयोजित दो कैंप में वैक्सीन लगाई गई थी, जिसमें 18 से 44 की उम्र के बीच और 45 से ऊपर के लोगों की वैक्सीन लगी थी। वहीं जब इस मामले की जांच की गई तो पता चला कि यह शिविर 21 मई से 27 मई तक आयोजित किए गए थे। रिकॉर्ड बताते हैं कि लाभार्थियों को नौरंगाबाद में यूपीपीएससी से प्रमाण पत्र जारी किए गए थे। इस पूरे मामले पर यूपी के अतिरिक्त मुख्य सचिव ने बताया कि मामले पर संज्ञान लेते हुए उन्होंने मुख्य चिकित्सा अधिकारी अलीगढ़ से मामले की जांच करने की मांग की। पंजाब नेशनल बैंक के साथ तेरह हजार पांच सौ करोड़ रुपए की धोखाधड़ी करने के मामले में वांछित हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी के अपहरण के दावे की जांच एंटीगुआ और बारबुडा पुलिस करेगी। चौकसी ने एंटीगुआ और बारबुडा से अपहरण कर डोमिनिका ले जाए जाने का दावा किया था। फिलहाल हीरा कारोबारी डोमिनिका में अवैध रूप से घुसने के आरोप में पुलिस की हिरासत में है, जहां से भारत सरकार उसे प्रत्यर्पित कर, कर वापस लाने की अब तैयारियां कर रही। पश्चिम बंगाल में OSD के पदों को लेकर राज्यपाल जगदीप धनखड़ और तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा अब आमने सामने आ चुके। महुआ मोइत्रा ने कहा है कि अंकल जी अपने पूरे गांव और खानदान को राजभवन ले आइए। मोइत्रा के इस दावे पर अब राज्यपाल धनखड़ ने जवाब दिया और कहा, राज्यपाल ने कहा है कि OSD के पदों पर कोई भी मेरा करीबी रिश्तेदार नहीं है, सभी लोग अलग-अलग जाति से हैं। साथ ही राज्यपाल धनखड़ ने ट्वीट कर कहा है कि महुआ मोइत्रा ने ट्वीट के माध्यम से मीडिया में कहा कि राजभवन में व्यक्तिगत स्टाफ में काम करने वाले लोगों में रिश्तेदारों को नियुक्त किया गया, जो पूरी तरीके से गलत है। उन्होंने कहा OSD तीन राज्यों से हैं और सभी चार अलग-अलग जातियों से संबंध भी रखते हैं। इनमें से कोई भी परिवार या फिर करीबी रिश्तेदार का हिस्सा हो ही नहीं सकता। चार ना तो मेरे जाति के हैं और ना ही मेरे राज्य के।